नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का kayo bull में। और आज इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे Tata Motors लिमिटेड के क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बारे में। उससे पहले देख लेते हैं कि आज इस स्टॉक का ट्रेडिंग सेशन किस तरीके का रहा। तो आप देख सकते हो जो उसने आज क्लोजिंग दी है वो है 332 के आसपास की, तकरीबन साढ़े तीन परसेंट के आसपास की बढ़त इस स्टॉक में आज देखने को मिलती है। तो वहीं जहां इसका प्रीवियस क्लोज था 321 का, ओपन हुआ 325 के आसपास, हाई लगाया 336 का, लो लगाया 324 का। अब देख लेते हैं इसका 52 वीक हाई जो था वो था तीन सौ सत्तावन का, जो 52 वीक लो है वो है तकरीबन 80 के आसपास का। अब देख लेते हैं इसमें डिलीवरी बेस्ड बाइंग कितनी हुई है, तो वो आप देख सकते हो कि तेरह परसेंट के आसपास की डिलीवरी बेस्ड बाइंग हुई है। अब देख लेते हैं कि कंपनी का रिटेल सेल्स किस तरीके की रही। तो जो इनकी सब्सिडरी है जीएलआर, उसका देखते हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे वहाँ पे बारह परसेंट की बढ़त देखने को मिलती है, but year on year basis पे तकरीबन चौदह परसेंट की गिरावट देखने को मिलती है रिटेल्स में। Tata Motors की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बावन परसेंट की ग्रोथ देखने को मिलती है, but year on year basis पे बात करें तो चौदह परसेंट की गिरावट देखने को मिलती है। सो कंपनी के पास दोनों ही सेगमेंट में अच्छा कैश फ्लो है। अ, कई सारे सेगमेंट में इन्होंने अपने जो भी प्रोडक्ट्स है, टेक्नोलॉजीज़ में, उसमें investment कर रहे हैं। अब जो कंपनी ने आउटलुक दिया है इस चीज़ को लेके कि किस तरीके का आगे रहने वाला है, तो कंपनी यहाँ पे कंपनी का कहना है कि जिस तरीके से कोविड का इम्पैक्ट इस इंडस्ट्री में आया है, सो वो काफ़ी टाइम तक रहने वाला है। और जिस तरीके की सेमीकंडक्टर की शॉर्टेज हमें वर्ल्ड वाइड देखने को मिल रही है, अभी हाल ही में टेस्ला में और नियो में भी हमें यही चीज़ देखने को मिली थी। और जिस तरीके के कमोडिटी प्राइस देखने को मिल रहे हैं, तो हो सकता है कि यहाँ पे जो आने वाला नेक्स्ट क्वार्टर हो वहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिले थोड़ा। तो अब देख लेते हैं कि कंपनी के रिजल्ट किस तरीके के रहे। तो ये जो वैल्यू होगी वो सब करोड़्स में है। तो टोटल इनकम आप देख सकते हो इस क्वार्टर जो रही है वो तकरीबन 89,319 करोड़ के आसपास रही। वहीं जहाँ सेवन लास्ट क्वार्टर जो थी वो थी 76,000 के आसपास की। So quarter on quarter basis पे अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, but year on year basis पे हमें गिरावट देखने को मिलती है। एक्सपेंसेस की बात करें तो एक्सपेंसेस में हमें बढ़त देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, but year on year basis पे हमें एक्सपेंसेस में कमी आते हुए दिख रही है। तो कहीं ना कहीं company year on year basis पे अपने एक्सपेंसेस को कम कर रही है। प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस की बात करें तो यहाँ पे कंपनी ने इस क्वार्टर सात हज़ार छः सौ तैंतालीस करोड़ का लॉस बुक किया है। सो जहाँ last quarter company profit show किया था, वहीं इस क्वार्टर कंपनी ने लॉस बुक किया है साढ़े सात हज़ार के आसपास का। But overall year on year बात करें तो कंपनी ने अपने लॉसेस को कम किया है।
अब बात कर लेते हैं कि किस तरीके से टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में क्या है। तो टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में भी हमें लॉस देखने को मिलता है, जो कि है तकरीबन साढ़े चार हज़ार करोड़ के आसपास का। बट वहीं लास्ट क्वार्टर कंपनी ने कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई थी, पॉजिटिव था, बट इस क्वार्टर कंपनी ने कॉम्प्रिहेंसिव इनकम में लॉस बुक किया है। और बट ईयर ऑन ईयर देख सकते हो आप कि year on year comprehensive income में काफ़ी ज़्यादा लॉस दिख रहा है। अब बात कर लेते हैं अर्निंग पर शेयर की। तो अर्निंग पर शेयर जो इस टाइम आप देख रहे हैं, मैं ऑर्डिनरी बेसिस पे बात कर रहा हूँ कि अच्छी खासी अर्निंग पर शेयर में हमें गिरावट देखने को मिल रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, और वहीं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करें तो वहाँ पे भी हमें गिरावट देखने को मिलती है। तो ओवरऑल कंपनी में हमें गिरावट देखने को मिल रही है, चाहे ईपीएस की बात करें चाहे ओवरऑल कंपनी की ग्रोथ की बात करें। तो अब इस स्टॉक में क्या करना चाहिए, यहाँ से मेरा मानना है कि स्टॉक में अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग आनी चाहिए। बट नो डाउट कंपनी जिस तरीके से ईवी सेटअप्स बिल्डअप बिल्डअप कर रही है, जिस तरीके से अपनी टेक्नोलॉजी को आगे बढ़ा रही है, सो लॉन्ग टर्म के लिए ये स्टॉक अच्छा है। बट अभी हाल ही के दिनों में, आगे आने वाले दिनों में, कुछ दिनों में इसमें अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग हम देख सकते हैं। लेकिन वो एक टाइम होगा जब हम इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक में मैं टारगेट देखता हूँ साढ़े चार सौ से पाँच सौ का, और हो सकता है कि साढ़े चार सौ का टारगेट हमें नेक्स्ट ईयर इसी सेम क्वार्टर तक आते आते दिख जाए। सो स्टॉक को बाय करके चलना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, और स्टॉक से रिलेटेड आपकी कुछ भी क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।